Hi guys, good morning and welcome to the session. आपको पता है कि इस सेशन में हम क्या करते हैं, लेवल वन का सेशन है और मैं अपने सारे स्टूडेंट्स से ये अर्ज करता हूँ कि please watch the complete video, read your own newspaper and keep revising your words. Very soon we will include some portions of grammar also. Although हालांकि मैं इसमें आपको GRAMMAR के छोटे-छोटे रूल्स बताता रहता हूँ, प्रेपोजिशंस बताता रहता हूँ, तो आप इन सब चीज़ों पे ध्यान दें और अपनी आदत बनाएं इंग्लिश पढ़ने की। ऑलराइट, और कल वीडियो, वीडियो नहीं आया था because yesterday it was a festival and I hope कि आपने अपना फेस्टिवल अच्छे से एंजॉय किया होगा। और डे बिफोर येस्टरडे उस एक वीडियो में मैंने बोला था कि I just, uh, remembered a joke, remembered a joke मतलब मुझे एक जोक याद आ गया था बिहार पुलिस, बिहार पुलिस के ऊपर। तो वो जोक बहुत सारे स्टूडेंट्स ने बोला है कि सुनाइए। So what is the joke कि बहुत साल पहले 1965, नहीं 1965 नहीं, बहुत साल पहले क्या हुआ कि इंडिया के बहुत सारे पुलिसों के बीच में, बहुत सारे पुलिस फोर्सेस के बीच में एक कंपटीशन हुआ जिसमें Mumbai police, Delhi police, Kolkata police, Patna police, Bihar police, ऐसे सारे पुलिसेस ने पार्टिसिपेट किया। उसमें जो कंपटीशन था, उसमें जो मेन जो टास्क था वो क्या था, एक जंगल में, इन अ जंगल जाना था और एक बकरी छोड़ दी जाती थी, उस बकरी को पकड़ के लाना होता था। तो बॉम्बे पुलिस, मुंबई पुलिस गई, उसने 10 घंटे में बकरी को ढूंढ लिया। दिल्ली पुलिस गई, इसने 8 घंटे में ढूंढ लिया। कोई और गए, तो ऐसे करके लोग ढूंढ रहे थे। मैक्सिमम मुंबई पुलिस का ही टाइम लगा था 10 घंटा। उसके बाद बिहार पुलिस की बारी आई, बिहार पुलिस गई, बिहार पुलिस को गए हुए 24 घंटे हो गए, कोई भी लौट कर नहीं आया। सब लोगों ने सोचा कि बिहार पुलिस की हालत ऐसी नहीं है कि ये बकरी भी पकड़ सके और लगता है कि इनको जानवर मार मूर के खा गए। तो एक सर्च पार्टी गई, 24 घंटे से भी ऊपर हो गए, एक दिन से भी ऊपर हो गए, एक सर्च पार्टी गई जंगल में देखने के लिए कि बिहार पुलिस आखिर कर क्या रही है या इनके साथ हो क्या रहा है। तो वो यहाँ द-, जंगल में देखते हैं क्या कि बिहार पुलिस ने एक शेर को पकड़ रखा है, शेर को टांग रखा है उल्टा पेड़ पे और मार रहे हैं उसको, लगातार मार रहे हैं और बोल रहे हैं कि बोल तू बकरी है, बोल तू बकरी है। So this is our Bihar police, ठीक है। So that was the novel, that was the joke. पता नहीं आपको हंसी आई कि नहीं आई, uh, लेकिन हम लोग अपना पहला हेडलाइन पढ़ना शुरू करते हैं। हेडलाइन पढ़ने से पहले एक काफ़ी इम्पॉर्टेंट, uh, पर्सन है, इनका फ़ोटो आप देख लो, देख लिया फ़ोटो।
अब देखो कि जरा कहता क्या है। नॉर्थ आयरलैंड, आयरलैंड एक कंट्री है, आपको पता है ना इसके बारे में। North Ireland peace maker, peace maker शांति दूत, जो शांति स्थापित करना चाहते थे उन्हीं को पीस मेकर बोलेंगे ना। तो North Ireland peace maker, North Ireland के क्या थे? पीस मेकर थे। और क्या थे? नोबेल लॉरिएट थे, नोबेल लॉरिएट थे। और क्या नाम है इनका? John Hume dies at 83। देखो तिरासी साल की उम्र में मृत्यु हुई और लिखा क्या है? एट। सो यहाँ पे एट का आप इस्तेमाल ध्यान देंगे। और जो ये वर्ड है ये क्या है? लॉरिएट। और मैंने आपको वर्ड बताया है laurel, L A U R E L, L A U R E L, laurel. Laurel का मतलब कोई खिताब, कोई उपलब्धि। और लॉरिएट, ये स्पेलिंग देख लो आप, लॉरिएट, लॉरिएट का मतलब जिसने खिताब जीता है, पदक विजेता। तो ये जो जॉन ह्यूम भाई साहब थे ये क्या थे? नोबेल लॉरिएट, मतलब नोबेल अवार्ड मिला था इनको पीस के लिए। जरा हम ये न्यूज़ देखेंगे। Okay, now look at this news. इसमें ये क्या कहता है? 29 dead. Look at the use of as, as I S attacks Afghan, Afghan prison. I S आपको पता है ना, ये इस्लामी संगठन है। इसने क्या किया? अफगान के एक जेल को अटैक किया और उसके रिजल्ट से क्या हो गया? 29 डेड हो गया, 29 लोग मारे गए। ओके, इस ये, ये जो लुक एट दिस जेंटलमैन, ये जो जेंटलमैन है ये हैं डब्ल्यू एच ओ के प्रेसिडेंट, चीफ, ठीक है ना। मैं इनका नाम जानता हूं लेकिन आपको नहीं बताऊंगा, आपको पता करना है खुद ही। और ये क्या कह रहे हैं जरा देख लो इस बात पे। इनके एक स्टेटमेंट में काफ़ी इंपॉर्टेंट वर्ड भी छुपा हुआ है। Okay, there may not be a Covid silver bullet. भाई साहब आप इसको देख लो, silver bullet, S I L, चांदी का गोली, सिल्वर बुलेट, ठीक है ना। अ, पुराने मैथोलॉजीज में या जिस चीज़ में भी ये माना जाता है कि सिल्वर बुलेट का मतलब समझ लो इलाज, अचूक इलाज, रामबाण, समझ गए ना। क्योंकि ये माना जाता था कि एक खूंखार टाइप का भेड़िया था जो और किसी भी चीज़ से नहीं मर सकता था। किस चीज़ से मर सकता था? एक चांदी के बुलेट से मर सकता था, और किसी भी बुलेट से नहीं मरता वो। तो there may not be a Covid silver bullet, मतलब कोविड का कोई इलाज अभी नहीं हो सकता है, देयर मे नॉट बी। तो सिल्वर बुलेट आप याद रखेंगे ना, किसी भी SSC में या BANK में या किसी भी एग्जाम में आपको दिख सकता है। तो सिल्वर बुलेट का मतलब आपको याद रखना है, जैसे वो चांदी की गोली थी जो एक ही गोली थी जो भेड़िए को मार सकती थी। इसका मतलब सिल्वर बुलेट का मतलब किसी भी चीज़ का इलाज, किसी भी चीज़ का सॉल्यूशन। समझ रहे हैं बात को आप?
तो आप इसको लिख लेंगे। अभी आप ज़रा देखो, आपको पता चल रहा है कि अयोध्या में शिलान्यास होने वाला है और भूमि पूजन होने वाला है। देखो यहाँ पे क्या लिखा है, foundation laying event for Ram temple begins. अब फाउंडेशन का मतलब होता ही है आधार, ठीक है ना। क्या होता है? आधार। हाँ, फाउंडेशन का मतलब आधार, base, B A S E, base. Foundation laying, इस वर्ड पे आप गौर करना, ले। अभी आपको मैं बताता हूँ, ये जो वर्ड है, I am sorry, ये जो वर्ड है ले, एल ए वाई, ले का मतलब होता है किसी भी चीज़ को बिछाना। जैसे सरकार रेलवे की पटरी बिछाती है तो वो क्या करती है, रेलवे लाइन को ले करती है। इसी तरह जब हम कोई फाउंडेशन स्टोन रखते हैं, ठीक है ना, आप देखते हैं आ, किसी भी बिल्डिंग जब बनने का होता है तो वहाँ पे जो वहाँ का चीफ मिनिस्टर होता है या कोई भी ऑफिसर वहाँ पे एक ईंट रख देता है, फाउंडेशन स्टोन ले करता है। देखो ईंट को अगर हम खड़ा करते हैं तो ये ऐसा दिखेगा, और अगर इसको लिटा देते हैं तो ये ऐसा दिखेगा। अब बताओ तुमको कहीं पे बेस रखना है तो तुम ऐसे तो रखोगे नहीं, ऐसे तो हम लोग ईंट रखते नहीं, ऐसे लिटा के रखते हैं, इसीलिए इसको ले कहते हैं, समझ गए ना। तो foundation laying event Ram temple का क्या हो गया, बिगिन हो गया। ऑलराइट, जरा सा आप ये देख लीजिए, उमा, उमा भारती, आपको बताना है कमेंट बॉक्स में कि उमा भारती के पास कौन सा मिनिस्ट्री है, कौन सी कैबिनेट मिनिस्टर है ये, और ये कहता क्या कहता है, Uma says will skip Ayodhya event. Ayodhya में जो इवेंट होने वाला है, ये जो प्रोग्राम होने वाला है, उमा क्या कहती हैं कि हम उसको स्किप कर देंगे। और किस लिए स्किप करेंगी? पीएम के सेफ्टी के लिए। और स्किप का मतलब आपको पता है किसी भी चीज़ को छोड़ देना। डोंट स्किप योर क्लासेस, मतलब अपने क्लासेस मत छोड़ो। अभी इधर देखिए, सुशांत के डेथ प्रोब में बिहार टीम, बिहार की एक पुलिस टीम गई है मुंबई, और पटना के एसपी गए वहाँ पे विनय तिवारी। विनय तिवारी को क्या कर दिया, ज़बरदस्ती क्वारंटाइन कर दिया। आप देखिए क्या लिखा है इसमें, बिहार डायल सेंटर, बिहार ने सेंटर को कॉल किया, Nitish slams state officers quarantine. Nitish ने आलोचना किया है, फटकार लगाया है किस चीज़ पर, ये ऑफिसर का, जो उनके ऑफिसर का क्वारंटाइन कर दिया गया मुंबई में। ऑलराइट, अब जरा ये देखिए कि हमारे पटना बिहार के सीएम कह, कह क्या रहे हैं। What ever happened, what ever मतलब जो भी हुआ, या हो, what ever का मतलब कुछ भी हो सकता है, ठीक है ना। एक तो what ever का मतलब क्या हुआ, जो भी। Whatever happens I will stay here, जो भी हो जाए मैं यहीं रहूँगा। और इसी का मतलब होता है कुछ भी। क्या होता है इसका मतलब? कुछ भी, ठीक है ना।
तो what whatever happened with him is not right. Nitish Kumar कह रहे हैं जो भी उसके साथ हुआ उनके साथ हुआ वो सही नहीं है। It is not a political matter, ये कोई पॉलिटिकल मैटर नहीं है। Bihar police was carrying out its duty, मतलब परफॉर्मिंग इट्स ड्यूटी। आप देखो आपको यहाँ पे एक और फ्रेजल वर्ब मिला, आपको यहाँ पे एक और फ्रेजल वर्ब मिल गया। क्या मिला आपको phrasal verb? Carry out, C A R R Y, carry out. Carry out का मतलब टू परफॉर्म। जब आप किसी भी चीज़ को परफॉर्म, किसी टास्क को परफॉर्म करते हैं तो आप क्या करते हैं, टास्क को कैरी आउट करते हैं। तो Bihar police was carrying out its duty. Alright, now let me show you a very interesting news जिसको हम लोग पिछली वीडियो में हमने इसको देखा था, इसके बारे में न्यूज़ आया था, हमने देखा, मैंने आपको बताया था कि स्पेस से कोई रॉकेट, कोई कैप्सूल आने वाला है जो समंदर में सीधा जाके स्प्लैश डाउन करेगा। स्प्लैश डाउन करेगा मतलब छपाक से जाके समंदर में गिरेगा, कहीं भी उसका लैंडिंग नहीं होगा। आप देखो उसका नाम क्या था, स्पेस एक्स। स्पेस एक्स नाम था उसका, किस किस का, कैप्सूल का, कैप्सूल का। और कैप्सूल हम लोग किसको बोले थे, वो जो रॉकेट गया था, ठीक है ना, बिल्कुल कैप्सूल की तरह होता है वो। तो SpaceX makes a splash, makes a splash मतलब पानी में जब आप जोर से कूदते हैं, पानी बहुत उड़ता है, छींटे उड़ते हैं, स्प्लैश होता है, तो उसी को हम बोलते हैं मेक अ स्प्लैश। अब ज़रा देख लो आप, मैं आपको दिखा देता हूँ। ये देखो रॉकेट का ये ऊपर वाला हिस्सा है शायद, आप देख रहे हैं ये पानी में डूब के फिर से ऊपर आ गया है, और यहाँ पे एक छोटा सा बोट भी गया है। अब इसके अंदर, अभी इसके अंदर में ही लोग हैं, उनको जाकर निकाला जाएगा, ठीक है। इसके नीचे मैं आपको थोड़ा पढ़ के समझाने की कोशिश करता हूँ। आप देखो, ये आपके जीए के लिए करंट अफेयर्स में काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये। Support teams approach the SpaceX Crew Dragon Endeavour spacecraft. ये देखो, ये है support crew, support team. Support team मतलब जो जाके वहाँ वो क्या कर रहे हैं, अप्रोच कर रहे हैं स्पेस एक्स को, वो नज़दीक जा रहे हैं स्पेस एक्स को। चलो छोड़ो इसको, इतना आप खुद से खुद ही देख लेना। अब मैं आपको, ओके, ये देख लो आप, Karti test positive, another union minister in isolation, ये बताने की ज़रूरत नहीं है, उन पॉजिटिव हो गए। आप ये न्यूज़ देखो ज़रा सा। प्रशांत भूषण को तो आप जानते ही होंगे, एडवोकेट है सुप्रीम कोर्ट में। कभी-कभी हमको लगता है कि मानसिक स्थिति इनकी बिगड़ जाती है, इसलिए कुछ कुछ उल्टा सीधा भी बोलते रहते हैं। देखे ज़रा ये क्या कह रहे हैं। Prashant Bhushan says he will not apologise for tweet, he will not apologise. Apologise का मतलब क्या होता है, देखो सबसे पहले स्पेलिंग देख लो, अपोलोजाइज।
ओके, यहाँ पे लिखा गया है अपोलोजाइज, लेकिन बोलते क्या है, अपोलोजाइज, अपोलोजाइज। तो इन्होंने बोला है हम अपने ट्वीट के लिए माफ़ी नहीं मांगेंगे, जिनको भी नहीं पता है अपोलोजाइज का मतलब वो देख लेंगे, वो लिख लेंगे, उनको पता हो गया अब क्षमा करना, माफ़ी मांगना। देखो जरा ये new patrolling protocol in focus, मैंने क्लास में आपको ये वर्ड बताया है पेट्रोल, ठीक है ना। और पेट्रोल का मतलब क्या होता है, गश्त लगाना। पुलिस पेट्रोल करती है ना, पेट्रोलिंग जिप्सी होता है पुलिस का, पुलिस पेट्रोल करती है। ये वो पेट्रोल नहीं है जो आप अपने गाड़ियों में डालते हैं, ये पेट्रोल नहीं है, ये पेट्रोल है। और पेट्रोल का मतलब गश्त लगाना। और ये देखो ये प्रोटोकॉल, ये वर्ड मैंने आपको बताया था कि बहुत सारे नियमों का एक जब श्रृंखला होता है तो उसको हम लोग प्रोटोकॉल करते हैं। जैसे किसी चीज़ को बनाने के लिए पहला स्टेप ये कीजिए, दूसरा स्टेप ये कीजिए, तीसरा स्टेप ये कीजिए, चौथा स्टेप ये कीजिए, तो दिस इज़ अ प्रोटोकॉल. तो अभी बॉर्डर पे चाइना के साथ जो गश्त लगाते थे उसके लिए नया प्रोटोकॉल है फोकस में, मतलब नए प्रोटो-, प्रोटोकॉल पे बात चल रही है। जरा सा आप ये देखिए, मैन्युफैक्चरिंग, मैन्युफैक्चर का मतलब क्या होता है, उत्पादन करना, कोई चीज़ बनाना, ठीक है ना। मान लो कि कोई एक दुकानदार है जो टी शर्ट बेचता है और कोई है जो टी शर्ट सी रहा है, बना रहा है कपड़े काट काट के, तो वो क्या कर रहा है, टी शर्ट मैन्युफैक्चर कर रहा है। मैन्युफैक्चरिंग, ये जो उत्पादन है, मैन्युफैक्चरिंग जो है वो कॉन्ट्रैक्ट कर रहा है। और कॉन्ट्रैक्ट का मतलब आपको पता है, एक तो लोगों के बीच में कुछ करार होता है, कॉन्ट्रैक्ट होता है, जैसे फिल्म का कॉन्ट्रैक्ट मिल गया या गाने का कॉन्ट्रैक्ट मिल गया या पढ़ाने का कॉन्ट्रैक्ट मिल गया, ये तो बिल्कुल अलग चीज़ है। और एक कॉन्ट्रैक्ट का मतलब होता है सिकुड़ना। कॉन्ट्रैक्ट का मतलब क्या होता है, सिकुड़ना। C O N T R A C T, contract का मतलब श्रिंक। श्रिंक मैंने आपको बताया है, सिकुड़ना किसी भी चीज़ का। तो मैन्युफैक्चरिंग सिकुड़ गया चौथे महीने भी, चौथे महीने के लिए भी सिकुड़ गया। अब सिकुड़ गया मतलब क्या, मान लो पहले मैन्युफैक्चरिंग का ग्रोथ था 10% और अब ये हो गया 6%, तो सिकुड़ के छोटा हो गया। इस तरीके से लिखते हैं, ठीक है ना। जरा सा हम ये देखेंगे, आरबीआई में स्लैश, स्लैश का मतलब होता है किसी भी चीज़ में काट छाट करना, ठीक है ना। मान लीजिए आपके घर में या आपके, मान लीजिए आपका कोई फैक्ट्री है जिसमें आपके 10 वर्कर्स काम करते हैं और आपने 3 वर्कर्स को हटा दिया, 10 वर्कर्स काम करते हैं जिसमें से आपने 3 को क्या कर दिया, हटा दिया, तो अब 7 बच गए। आपने क्या किया, 3 को स्लैश कर दिया, आपने अपने वर्क फोर्स को स्लैश कर दिया। स्लैश मतलब किसी भी चीज़ को कम करना, ठीक है ना। जैसे सेल में क्या होता है, जो प्राइसेज होते हैं वो स्लैश्ड होते हैं, कम होते हैं। तो आरबीआई में स्लैश मतलब आरबीआई स्लैश कर सकती है क्या चीज़, रेट्स। डेस्पाइट, और डेस्पाइट का मतलब आपको पता है के बावजूद, किस चीज़ के बावजूद, इन्फ्लेशन, महँगाई का खतरा है, महँगाई का रिस्क है, इसके बावजूद महँगाई के रिस्क के बावजूद आरबीआई रेट्स को स्लैश कर सकती है। ओके, अब यहाँ से मैं आपको दो वर्ड और बता देता हूँ। मैं आपको हमेशा कंफ्यूजिंग वर्ड्स जो पेयर में आते हैं उनको बताता चलता हूँ। एक वर्ड है डिस्पाइट और दूसरा वर्ड क्या है देख लो, इन स्पाइट। आई होप कि ये पिंक कलर ज़्यादा बेटर है रेड कलर से। मैं और भी डिफरेंट कलर्स ट्राई कर सकता हूँ if you can suggest. Despite और इंस्पाइट दोनों का ही मतलब होता है के बावजूद, लेकिन इंस्पाइट के साथ हमेशा ऑफ लगा रहता है। कई बार क्वेश्चन पूछा गया है हर एग्जाम में, जितने भी एग्जाम्स होते हैं उसमें इस कॉन्सेप्ट से क्वेश्चन पूछा ही गया है। सो आप डिस्पाइट के साथ कभी भी अगर आपको ऑफ लगा हुआ दिख गया इसका मतलब वो गलत है, और इंस्पाइट बिना ऑफ के दिख गया तो इसका मतलब वो गलत है। तो डिस्पाइट और डिस्पाइट और इन स्पाइट ऑफ, क्या चीज? इन स्पाइट ऑफ। समझ में आ रही बात? ऑल राइट, सो एक और न्यूज़ देख लेते हैं। Serum Institute, Serum Institute gets nod, मतलब इसको सहमति मिल गई किस चीज़ से, इसको परमिशन मिल गया किस चीज़ से? Gets nod for Oxford, Oxford vaccine trials के लिए, ऑक्सफोर्ड वैक्सीन ट्रायल्स के लिए क्या हो गया, सीरम इंस्टीट्यूट को परमिशन मिल गया। Guys look at this word serum, इस वर्ड का भी एक मतलब होता है, ठीक है ना। आ, कभी-कभी बालों में लगाने के लिए हम लोग तो तेल लगाते हैं, शैम्पू लगाते हैं, एक सीरम टाइप की भी चीज़ होती है। So I will request you to go and look for it in the dictionary. आप खुद से देखिए कि सीरम का मतलब क्या है। All right, now let us move, let us move to page number 2 and let us see what is there in page number 2. Page number 2 में दो इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जो मैं आपको दिखाऊंगा। Covid cases in Bihar inch closer to 60,000। अब देखो इंच तो हम लोग जानते हैं, inch, feet, centimetre, metre, these are all units of length. Let me have some water first. Alright. <clears throat> Covid cases in Bihar inch closer. Inch का एक मतलब तो वो देख लिए, यूनिट है किसी चीज को नापने का, क्या लेंथ को नापने का, तो उसका नाम दिया, इसलिए नाउन हो गया। और कभी जब आप इंच वर्ब की तरह भी होता है, जब आप किसी के नज़दीक इंच इंच करके धीरे धीरे करके पहुंचते हैं, तो क्या कहता है कि कोविड केस जो बिहार में थे वो कहाँ के नज़दीक पहुंच गए, 60,000 के, और ये कंट्री में 10th हाईएस्ट हैं। कोई बात नहीं, हम लोग तो हाईएस्ट रहने वाले, हाईएस्ट का रिकॉर्ड बनाना चाहते थे, लेकिन अभी तो बहुत दूर जाना है, हमें अभी बहुत दूर जाना है।
अब ये देखो फिर से आ गया। अभी ये सिल्वर लाइनिंग क्यों बोला है, जरा सा ऊपर में मैं आपको दिखा देता हूँ। Positivity rate comes down to over 50% as testing increases. Testing जो है वो इंक्रीज हो रहा है और उसकी वजह से क्या हो रहा है, एज देखो पहला घटना ये और दूसरा घटना ये, पॉजिटिविटी रेट जो है उसकी वजह से कम हो गया है 50% से भी, अब 50% से ही थोड़ा सा ऊपर है। और नीचे देखिए आप ये क्या लिखा है, देखो मैं थोड़ा ग्राफ बता देता हूँ आपको। 26 जुलाई, लुक एट here, 26 जुलाई को 9.3% था, 27 जुलाई को 14.53 हो गया और उसके बाद डिक्रीज करते करते अब ये डिक्रीज करते करते कहाँ गया, 7.75% पे। एंड यहाँ पे देखो क्या लिखा है, द सिल्वर लाइनिंग. मैंने द सिल्वर लाइनिंग का मतलब आपको बताया है, जिन भी स्टूडेंट्स को याद है आप जाके लिख सकते हैं इसका मतलब, आप सिर्फ यस लिख लीजिए। और देखो इसको क्या लिखा है इसके नीचे, after initial spike last week. Spike का मैंने आपको बताया था ग्रोथ, कांटा। अब मैं आपको दिखाता हूँ इसका ग्रोथ और दोनों मतलब कांटा और ग्रोथ दोनों ही कैसे हैं। आप देख रहे हैं यहाँ पे, यहाँ पे बढ़ा और उसके बाद घट रहा है। ये जो चीज़ है ये कांटे की तरह है ना पूरे ग्राफ में, इसी को तो स्पाइक बोल रहे हैं, इसी बढ़ोतरी को तो स्पाइक कहते हैं हम। Okay, so that was it in this page. इस पेज में मुझे आपको इतना ही दिखलाना था। 20 मिनट हो चुके हैं, मैं थोड़ा सा और पढ़ देना चाहता हूँ आपके लिए। सो, देखते हैं क्या है। Nitish for, Nitish for all party panel on COVID nineteen and floods as Tejashwi leads opposition charge. ध्यान से देखना इस सेंटेंस को। इस सेंटेंस में आपको दो चीज़ें बताने वाला हूँ। सबसे पहले तो एज का यूज़ तो अब तक आपको क्लियर हो गया होगा, ये पहला घटना और ये दूसरा घटना। पहला घटना क्या हुआ, तेजस्वी लीड्स अपोजिशन चार्ज। देखो चार्ज तो आपने पढ़ा होगा कि इलेक्ट्रॉन्स पे नेगेटिव चार्ज होता है, प्रोटॉन्स पे पॉजिटिव चार्ज होता है, न्यूट्रॉन्स पे कोई चार्ज नहीं होता है। एक तो वो चार्ज हो गया। एक चार्ज आपने और पढ़ा है, चार्ज का मतलब आरोप, इनके ऊपर कौन सा चार्ज लगा है, मतलब कौन सा आरोप लगा है, ये दो चीज़ हो गई। एक चार्ज का मतलब होता है जब आप किसी पर आक्रमण कर देते हैं, चार्ज, इसलिए हम लोग बोलते हैं क्या, लाठी चार्ज, ठीक है ना। लाठी चार्ज कैसे होता है, लाठी लेकर और पुलिस वाले दौड़ पड़ते हैं आपकी तरफ, उसी को हम लोग बोलते हैं चार्ज। ओके, तो अगर एक मान लो रोड पे कोई सांड है और आपने उसे छेड़ दिया और वो आपके पीछे दौड़ पड़ा आपको मारने के लिए, तो ही charged on you, alright. तो Tejashwi leads opposition charge. Opposition को कल मौका था सरकार को स्लैम करने का, सरकार को क्रिटिसाइज करने का, तो तेजस्वी ने उस अपोजिशन के चार्ज को क्या किया, लीड किया।
और नीतीश ने क्या कहा कि हम समर्थन में हैं, जिस चीज़ के लिए भी आप फॉर रहते हैं उसके आप समर्थन में रहते हैं, कि सारे पार्टियों को मिलाकर एक पैनल बनाया जाए, किस बात पर? कोविड नाइन्टीन पर और फ्लड्स पे। ओके, अभी आप देखो जरा यहाँ पे क्या लिख दिया है, ट्विन क्राइसिस है ना, ट्विन क्राइसिस, फ्लड्स भी हैं और कोविड भी है। इसी को मेरे स्टूडेंट्स, इसी को हम क्या लिख सकते थे, just just give me a moment, double whammy, double whammy. और आपको मैंने बताया डबल वैमी का क्या मतलब होता है, आपको याद है ना, दोहरा मार, ठीक है, दोहरी परेशानी। ये हो गया। इधर में नीतीश कुमार क्या कह रहे हैं, टेकिंग ऑल स्टेप्स, हम सारे कदम उठा रहे हैं किस चीज़ के लिए, टू फाइट द पैंडेमिक, इस महामारी और फ्लड से लड़ने के लिए। ऑल राइट, जरा मैं देखूं कि और क्या दिखाना है। आप देखो फिर यहाँ पे लोग हैं जो बाढ़ से प्रभावित लोग हैं, और क्या लिखा है, फ्लड अफेक्टेड लिखा है, फ्लड इफेक्टेड नहीं लिखा है, क्योंकि इफेक्ट में ईडी लग ही नहीं सकता है, ये नाउन है। ओके, अब जरा मैं देखूं आपको, ये देखो नेपाल की हिम्मत इतनी बढ़ गई है कि ये हमें आंख दिखा रहा है। बताओ, आप देख रहे हो ये एक बॉर्डर टाइप का एरिया है और यहाँ पे SSB सशस्त्र सीमा बल के जवान पेट्रोलिंग कर रहे हैं। अभी पेट्रोलिंग बताया मैंने आपको। SSB jawans at Indo Nepal border, look at this word at, ठीक है ना, ऑन नहीं लगाएंगे क्योंकि आपको बॉर्डर दिख रहा है, बॉर्डर पे कोई खड़ा दिख रहा है आपको? बॉर्डर कोई चीज़ नहीं जिसके ऊपर चढ़ के खड़े हो गए हैं, ये एक ज़मीन का टुकड़ा है तो इसलिए इसको एट लगाए हैं, ठीक है ना। SSB jawans at Indo Nepal border in Narkatiaganj, ठीक है, ये सब हो गया। अब जरा देखते हैं कि इनकी हिम्मत कितनी बढ़ गई है। हाँ, Nepal plans a helipad, helipad मतलब वो जगह जहां हेलीकॉप्टर उतर सकता है, ऑन डिस्प्यूटेड लैंड। और डिस्प्यूट का मतलब तो आपको पता है ना, विवाद, डिस्प्यूट इसका मतलब क्या, विवाद, और डिस्प्यूटेड इसी में ईडी लग गया तो विवादित। विवादित जमीन पे नेपाल एक हेलीपैड बना रहा है, बताओ। हम्म, खाने को नमक पानी नहीं है लेकिन हेलीपैड बनाएंगे। पैंडेमिक वर्सेस फेथ, आप देख लो ये पटना का गांधी घाट है और यहाँ पे क्या है, लोग जमा हुए हैं, कल अपना कुछ पूजा वूजा करेंगे। तो इसी को बोला है कि महामारी वर्सेस, महामारी वर्सेस आस्था, फेथ आस्था।
ओके, तो जरा इसके नीचे हम पढ़ते हैं, देखते हैं कि लोग क्या कर रहे हैं। यहाँ देखो क्या लिखा है, सिक्योरिटी पर्सनल, इस वर्ड पे आप गौर कीजिएगा, ठीक है ना। पर्सनल भी होता है और पर्सनल्स भी होता है। आप पहले इसको डिक्शनरी में देखेगा सब लोग और बताएगा मेरे को कि ये कैसा नाउन है। Security personnel ask devotees, devotees मतलब वो भक्तों को पूछ रहे, कह रहे हैं to follow Covid guidelines, Covid guidelines follow करने के लिए कह रहे हैं। अब एज का इस्तेमाल देखो क्यों कह रहे हैं, क्योंकि they gather at Kali Ghat in Patna, वो काली घाट पे जमा हो गए हैं, इसीलिए सिक्योरिटी पर्सन्स उनको कोविड गाइडलाइंस फॉलो के लिए करने के लिए कह रहे हैं। आप देखो आज का एक बहुत ही मोटिवेटिंग भी न्यूज़ है और थोड़ा सा सैड करने वाला डिप्रेसिंग न्यूज़ भी है। जरा देखते हैं हम इसको। कोविड इम्पैक्ट, इम्पैक्ट का मतलब प्रभाव। देखो जरा, 14 ईयर ओल्ड गर्ल, ये चीज़ मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ, एक बार फिर से बता दे-, देता हूँ कि 14 वर्षीय लड़की, ईयर के पीछे लगा तो हुआ है 14, लेकिन इसके आगे एस नहीं लगेगा, एग्जाम में यही गलती रहेगा, वहाँ पे ईयर्स लिखा रहेगा, 14 ईयर्स ओल्ड। 14 ईयर्स ओल्ड कभी नहीं होगा, 14 ईयर ओल्ड होगा। आप कभी ऐसा बोलते हैं मैं 14 सालों का हूँ? आप हमेशा बोलते हैं मैं 14 साल का हूँ। 14 year old girls, girl pulls rickshaw, किस चीज़ के लिए? टू अर्न लाइवलीहुड। लाइवलीहुड मतलब जीविका का साधन, जी, जीवन चलाने के लिए जो चीज़ चाहिए उसको बोलते हैं लाइवलीहुड। और ये कहाँ हो रहा है? सासाराम में हो रहा है। तो एक तो चलो आप मोटिवेट हो सकते हैं कि लड़की में इतना जोश है, और एक हमारे लिए शर्म की भी बात है अभी तक आज़ादी के 70 साल बाद कि हमारा समाज ऐसा है कि अभी भी जो सबसे नीचे का जो आदमी है उसके लिए बेसिक इंफ्रास्ट्रक्चर भी नहीं है। तो ये सबके लिए शर्म की बात है, मेरे लिए, आपके लिए, सबके लिए शर्म की बात है। और कभी मत ये सोचिएगा कि सरकार की गलती है, ना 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 ना, गलती हमारी है। So you should be ashamed of all this things. बहुत लोग बोलते हैं आप ऐसा क्यों बोलते हैं, जो सही बात है उसको बोलना चाहिए, उसको एक्सेप्ट करना चाहिए। Now this is the last news. Bagmati embankment breach. Bagmati में तटबंध क्या हो गया? ब्रीच हो गया, मतलब इसका उल्लंघन हो गया, मतलब टूट गया। कहाँ? 3 जगहों पर मुजफ्फरपुर में। अब इससे आगे नहीं बताऊंगा, वीडियो काफ़ी लंबा हो चुका है। I hope you have enjoyed the video and keep posting your comments. Thank you.